Supreme court के ऊपर जैसा कि बताया आप सभी को, supreme court में जो रीट पिटीशंस चल रही हैं E P S ninety five pensioners के, एक महत्वपूर्ण पोस्ट साझा किया गया एक पेंशनर्स भाई के जरिए या पेंशनर्स के जरिए, जो कि E P S ninety five pensioners हैं, वो एक महत्वपूर्ण पोस्ट लिखते हैं और अपनी बातों को यहाँ पर लिखते हैं जो supreme court में घटनाक्रम चल रही है उसके ऊपर वो कहते हैं, Whenever writ petitions of E P S ninety five not included for पच्चीस बी, यहाँ पर पच्चीस दस कहना चाहते हैं दो हज़ार इक्कीस, what is the use of the of this waste, it is all a game plan of game plan of E P F O. वो कहते हैं कि जब पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस को हमारे E P S ninety five के रीट पिटीशंस जो है उसको एक सुनवाई के लिए रखा ही नहीं गया है, तो यह कहीं ना कहीं एक ई पी एफ ओ का गेम प्लान है। Advocates when the government clearly told not going to consider at least for three thousand minimum pension is useless. So जब यह कहते हैं, वो कहते हैं अगला अगला बात यहाँ पर कहते हैं कि जब गवर्नमेंट ने क्लियर कह दिया है कि we are not going to consider, तीन हज़ार रुपये भी पेंशन बतौर पेंशन नहीं कंसीडर करेंगे, तो ये किसी काम का नहीं है। मतलब उनका कहने का मतलब this is useless useless of useless effort if the government is not going to consider. In one letter reply, the Labour Ministry started that the for rupees three thousand the minimum pension of those drawing rupees one thousand has been sent to Rajya Sabha. तो एक लेटर में वो कहते हैं, लेबर मिनिस्ट्री कहे हैं कि जो मिनिमम पेंशन है तीन हज़ार रुपये का, जो एक हज़ार रुपये लोग ले रहे हैं, जिनको एक हज़ार रुपये मिनिमम पेंशन मिल रही है, उनको तीन हज़ार रुपये करने का, इसके लिए एक लेटर जो है राज्यसभा में भेजा गया है। In another version of Labour Ministry stated that the government cannot consider rupees three thousand minimum pension. Why all this wrong statement by the Labour Minister? Shri Kohli ji, please go through our convince struggling pensioners. तो एक एक तो पोस्ट में वो क्लियर कहते हैं कि हम जो है इसको कंसिडर राज्यसभा में भेज रहे हैं या फिर आपके रिक्वेस्ट जो है उसको आगे फॉरवर्ड करते हैं, लेकिन अगले स्टेटमेंट में वो कहते हैं कि हम लोग इसको कंसिडर नहीं कर सकते हैं because of many reasons, जैसा कि ये कहते हैं, महत्वपूर्ण पोस्ट वो लिखते हैं। और आगे फिर कहा जाता है कि because of the statements of labour ministry with zero knowledge misleading E P S ninety five pensioners. तो यहाँ पर एक बताते हैं कि अगर मिनिस्ट्री जो है, लेबर मिनिस्टर जो है, मिसलीडिंग the pensioners, कहीं ना कहीं वो मिसलीड कर रहे हैं, जिस वजह से लोगों को एश्योर्ड नहीं हो पा रहा है कि उनका पेंशन बढ़ेगा, मिनिमम पेंशन कि नहीं बढ़ेगा। Just all instructions are not enough, we lost hope. तो जो इंस्ट्रक्शंस हैं, जो बातें हैं, वो किसी काम की नहीं है, जो भी कुछ बताया जा रहा है, कहा जा रहा है। हमने होप यानी आशा खो दिया है कि मिनिमम पेंशन बढ़ने वाला है। Don't have hopes on higher bench जजेस। तो अगर आगे की जजेस के जो बेंच होते हैं, हायर बेंच जैसे तीन जजेस के बेंचेज हैं, उनसे भी कोई इनको उम्मीद नहीं है, ये वो कहते हैं, ये पोस्ट अपनी बातें कहते हैं वो जो supreme court में केसेस पड़े हुए हैं उसके ऊपर। But we can't say let's wait through our writ petitions are not listed for चौबीस पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस, what is the use.
मतलब एक तो हमारे पास होप भी नहीं है और उसके बाद हम ये कह भी नहीं सकते कि क्या होगा, क्योंकि हमारे जो रीट पिटीशन है that is not listed for twenty fourth twenty fifth October two thousand ten के लिए you list ही नहीं हुआ है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया था, supreme court of India में पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस को supreme court में केसेस लिस्ट नहीं हुए हैं। We are fed up with our problems and lost our hopes. तो हमने अपने प्रॉब्लम से जो है परेशान हो चुके हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि पजल हो चुके हैं, यहाँ पर कहने का इनका तात्पर्य फेडअप हो चुके हैं और हमारी जो उम्मीदें थी वो भी खो चुकी है। All above are only my personal views, sorry if I hurt anyone's feeling. Clear कहते हैं ये जो पेंशनर्स हैं जिन्होंने अपनी बात रखी हुई है, वो कहते हैं कि ये जो ऊपर मैंने बात कही है ये सारी मेरी पर्सनल फीलिंग है और अगर किसी को बुरा लगा है तो उसके लिए मुझे क्षमा करें। ये एक महत्वपूर्ण पोस्ट उन्होंने लिखा था जो कि मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। उनकी बातें थी जो कि मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। ये कहीं ना कहीं प्रदर्शित करता है तमाम पेंशनर्स के विचारों को। तब मैं ये नहीं कहता सभी के विचार एक जैसे हैं, उम्मीद पे दुनिया है, लेकिन कई लोगों को इस तरह से कई घटनाओं के बाद जो है, कई प्रयासों के बाद भी सफलता न मिलने से उनके कहीं ना कहीं होप जो है जो ख़त्म हो रही है, जिस वजह से ये इस तरह के पोस्ट अपनी बातें पेंशनर्स जो हैं लिख रहे हैं। तो E P S ninety five pensioner से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण पोस्ट था जिन्होंने supreme court के रीट पिटीशंस के ऊपर अपनी बातें रखी हुई हैं, अपनी समस्याएं बताई हुई हैं और किस तरह से उम्मीद घटता जा रहा है इसके बारे में उन्होंने चर्चा की है। आपके भी राय है तो वो comment में ज़रूर दीजिएगा। इस तरह के अगर आपके भी कोई राय है, कोई मशवरा है जिसे आप शेयर करना चाहते हैं तमाम लोगों के साथ और फ्रॉम socialbiku, तो आप अपने पोस्ट को हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमें मेल कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आप हमारा नोट कर लें। जो व्हाट्सअप नंबर है वो है eight eight two six zero five double zero four five. इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, eight eight two six zero five double zero four five. इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर दीजिए या फिर आप हमें हमारे ईमेल आईडी पे भी भेज सकते हैं, जैसे कि socialbiku S O C I L B I K U at Gmail dot com पे भेज सकते हैं। आपको बता दें जो भी इन्फॉर्मेशन साझा कर रहे हैं, अगर आप उसे पढ़ना चाहते हैं, उसे देख रीड आउट करना चाहते हैं तो यहाँ पर जाइए socialbiku डॉट को पे, वहाँ पूरी इन्फॉर्मेशन आपको लिखित रूप में मिल जाएगी, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। तो ये कुछ चंद बातें थी दोस्तों। इसके अलावा मैं आपको बताऊं, अगर आपको कोई छोटा वीडियोज़, अपना कोई वीडियो मैसेज देना है वो भी आप साझा कर सकते हैं इस व्हाट्सअप नंबर पे, इसको भी पब्लिश कर दिया जाएगा socialbiku के माध्यम से। या अगर आप कोई लिखित संदेश देना चाहते हैं, उसे चाहते हैं socialbiku या फिर वीडियो के माध्यम से मैं खुद एक्सप्लेन करूँ तो वो भी कर दिया जाएगा। आप अपनी बातें लिखें, जैसे कि मैंने आपको अभी वीडियो में दिखाया कि इस तरह से पेंशनर्स ने अपनी बातें लिखी हुई हैं, अपनी व्यथा को बताई हुई है, जो कि मैंने आप सभी के साथ साझा किया है supreme court of India से। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी आप लोगों से। तब तक के लिए अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।